आज हम इस वीडियो में बात करेंगे bluetea के फायदों के बारे में। Bluetea बनाई जाती है अपराजिता नाम के फूलों से। इस फूल को कई नाम से जाना जाता है, जैसे कि butterfly pea, aparajita, Asian pigeonwings. अब बात करते हैं इसके बेनिफिट्स की। इसके अनगिनत बेनिफिट्स हैं। इसका पहला बेनिफिट है ये आपकी मेमोरी बूस्ट करने में हेल्प करता है। इस फूल की सबसे बड़ी खास बात ये है कि इसके अंदर एंटी एजिंग प्रॉपर्टी है, जो कि आपको जल्दी बूढ़ा करने से रोकेगी। अपराजिता आपकी स्किन को ग्लो प्रोवाइड करती है, बालों की ग्रोथ बढ़ाने में हेल्प करती है और आपके बालों को शाइनेस प्रोवाइड करेगी। इसके अंदर है विटामिन्स, मिनरल्स, जो कि आपके दिन में कम हुए न्यूट्रिएंट्स को पूरा करेगा। और जो आप इसका ब्राइट blue colour देख रहे हैं, इसके पास ऐसी पावर है जो कि आपको कैंसर से बचाएगी। ये एक तरीके की नेचुरल टी है जो कि आपको कैफीन फ्री मिल रही है, इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रॉन्ग करती है, weight loss में हेल्प करेगी और जो आपका दिन भर की थकान है, दिन भर का डिप्रेशन है, उससे भी दूर रखेगी। तो मैं अब आपको बताती हूँ इसे आपको अपनी डाइट में कैसे इंक्लूड करना है। सबसे पहले आप एक कप पानी बॉईल कर लीजिए। बॉईल करने के बाद कम से कम सात से आठ इसकी पेटल्स आप ज़रूर डालें और इसका कलर पानी में आने दें। अच्छी तरह इसको बॉईल कर लें। जब आपको लगे इसका सारा कलर पानी में आ गया है तो आप अपने कप या ग्लास में इसे निकाल लें। निकालने के बाद आप इसे इस, इस तरीके से भी पी सकते हैं, लेकिन अगर आप इसके अंदर नींबू मिलाना चाहते हैं तो ये बहुत अच्छी बात है। नींबू नींबू आपके weight loss में हेल्प करेगा, आपकी जो विटामिन सी मात्रा भी आपकी चाय में बढ़ा देगा। अगर आप इसके अंदर थोड़ी सी, जिससे इसकी विटामिन मिनरल्स की मात्रा बढ़ जाएगी और आपके weight loss में भी मदद होगी। और आप इस पौधे को बहुत आसानी से अपने घर में भी उगा सकते हैं या आप इसे बाहर से भी खरीद सकते हैं, लेकिन घर में उगाना ज़्यादा आसान है। अगर आप इसे अपने घर में ही उगाएंगे तो रोज़ आप ताज़ा फूलों से बनी चाय आप ले सकते हैं, लेकिन अगर आप बाहर से लेंगे तो वहाँ से आपको सूखे हुए फूल मिलेंगे और उसमें थोड़ी बहुत न्यूट्रिटिव वैल्यू कम हो सकती है। और आप इसे अपने खाने से पहले या खाने के बाद भी ले सकते हैं या इवनिंग मील में आप इसे शामिल कर सकते हैं।
तो ये थी मेरी आज की वीडियो। मैं आगे आने वाली वीडियोस में आपके लिए नए नए डाइट प्लान्स लेकर आती रहूँगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।